नमस्कार, निर्माण IAS के मंच से मैं राजशेखर आप सभी का स्वागत करता हूं। जो भी बच्चे UPSC या यूपीपीसीएस 2023 में अपीयर होने के लिए जा रहे हैं, 28 मई को इस बार आप लोगों का पेपर होने वाला है प्रीलिम्स का। समय अब बहुत ज़्यादा नहीं बचा हुआ है, तैयारी को सिस्टम में लाना पड़ेगा। आपने अभी तक जो चीज़ें पढ़ी हैं रिवाइज करने का चीज़ों को वक्त नज़दीक आता जा रहा है, ताकि अपनी तैयारी को एग्जामिनेशन हॉल में बैठने से पहले, खास करके वो बच्चे जो फ्रेशर हैं या वो बच्चे जो बार बार प्रीलिम्स से अपीयर हो रहे हैं लेकिन पास नहीं हो पा रहे हैं, कुछ मार्क्स से उनके प्रीलिम्स का क्वालिफाई करना रुक जा रहा है। वैसे सारे बच्चों के लिए एक प्रोग्राम निर्माण IAS इस उद्देश्य के साथ लेकर के आया है कि 2023 के प्रीलिम्स के एग्जाम में बैठने से पहले आपकी तैयारी को मुकम्मल कर दिया जाए। पूरी तरीके से आप आत्मविश्वास से लैस होकर के, एकदम कॉन्फिडेंट होकर के एग्जामिनेशन हॉल में जा पाए। इसके लिए निर्माण IAS आप लोगों के लिए NPTS 2023 Nirman IAS prelims test series पूरे प्रोग्राम का नाम है, लेकर के आया है। अब पिछली बार भी हम लोग का प्रोग्राम चला था, जो बच्चे जुड़े हुए थे ऑनलाइन या ऑफलाइन उनको तो पता ही है कि किस तरीके से प्रोग्राम चला था, क्या इसकी विशेषताएं थी या हम लोग का अचीवमेंट क्या रहा। वो हम आगे बात करेंगे इसी वीडियो में कि क्या सोच करके किस आधार पे हम कुछ दावे करेंगे आपके सामने, उसमें कितना दम है उस दावे में, क्या वो हाइपोथेटिकल हैं, बनावटी हैं, काल्पनिक हैं या फिर उसका कुछ आधार है। हमारे कॉन्फिडेंट होने का निर्माण IAS अभी जिस आत्मविश्वास के साथ इस प्रोग्राम को लेकर के आ रहा है, उसके आत्मविश्वास का कुछ आधार है। उस पर पहुंचने से पहले वो बच्चे जो किसी न किसी टेस्ट प्रोग्राम में किसी भी संस्थान के इन्वॉल्व रहे हैं, वो तो जानते हैं टेस्ट सीरीज का क्या महत्व होता है, प्रीलिम्स के लेवल पर भी और मेंस के लेवल पर भी। तो संक्षिप्त रूप में हम लोग बात कर लेते हैं। सामान्य तौर पे हर बच्चे के पास यह जानकारी होती है, लेकिन जो बच्चा अभी फ्रेशर है या नहीं समझ पाता है महत्व को, टेस्ट सीरीज का क्या महत्व होता है, तो मैं उनसे दो मिनट बातचीत करना चाहूंगा कि क्या महत्व है इस टेस्ट सीरीज का। तो तैयारी में देखिए क्या होता है, कई बार चीजें आपको आती रहती हैं, जैसे सीसेट का क्वेश्चन है, मैथ्स का क्वेश्चन है या रीजनिंग का क्वेश्चन है, या फिर पैराग्राफ पढ़ के आप लोगों को आंसर देना है। वो आप घर पे बैठ करके, रूम पर बैठ करके आराम से अकेले में टाइम लेकर के करते हैं तो चीजें सही हो जाती हैं। आराम से सीसेट का पेपर लेते हैं अपने कमरे पर, UPSC का ही आया हुआ, आप 40 से 45 क्वेश्चन बना जाते हैं, आप आराम से क्वालिफाई कर लेते हैं। लेकिन जैसे एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं, कुछ ऐसी चीजें घटित होती हैं आप लोगों के साथ में कि आप नहीं पास कर पाते हैं। इस बार जितने बच्चों से इंटरेक्शन हुआ, हमारे संस्थान के कई बच्चे प्रीलिम्स इसलिए नहीं क्वालिफाई कर पाए कि सीसेट की तैयारी उनकी सही से नहीं हो पाई थी और प्रैक्टिस वो नहीं कर पाए थे।
तो ऐसा ना हो, खास करके हिंदी मीडियम के छात्रों के साथ सीसेट वाकई में अभी भी एक समस्या बना हुआ है, जिस तरीके से बच्चों से बातचीत करने के बाद से जो चीजें निकल करके सामने आती है। इसका क्या कारण है? प्रैक्टिस नहीं है। दबाव में बैठ करके दिए गए समय में कि एक क्वेश्चन पर मैं ज्यादा से ज्यादा दो मिनट दे सकता हूं, जो भी मुझे ट्रिक्स पता है, जो भी मेरी समझ है, उसको अप्लाई करना है, क्वेश्चन को समझ करके दो मिनट में आंसर निकालूंगा, इसकी प्रैक्टिस नहीं होती है आप लोगों की। इससे एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद से, जैसे सामान्य तौर पे मैथ्स का एक वर्क एंड टाइम पर अगर मान लीजिए क्वेश्चन आ गया, आप रूम पे करते हैं, हो सकता है पाँच से दस मिनट लें, या फिर रूम पर वो प्रेशर नहीं होता है एग्जामिनेशन हॉल वाला, तो आपका दिमाग सही काम करता है, बिना किसी दबाव के आप सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन को। लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद से, UPSC के एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद से, ऐसे कोई डरने वाली बात नहीं होती है, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स की जो मानसिकता होती है, माने या ना माने तनाव तो आ ही जाता है, खास करके उन लोगों के लिए जिन्होंने UPSC के वातावरण में बैठकर कभी एग्जाम नहीं दिया होता है। एक डिसिप्लिन्ड एनवायरनमेंट पे दिए गए टाइम में क्वेश्चन को सॉल्व करना, आप तैयारी करते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, सब कुछ पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन उस पढ़ाई का आउटपुट क्या है, प्रीलिम्स के हिसाब से आप कितना तैयार हो पाए हैं, मेंस के हिसाब से आप कितना तैयार हो पाए हैं, इन सब चीजों को जांचने का तरीका क्या है। आप खुद से ही क्वेश्चन बनाइए और आंसर लिखिए। अगर आपका आईक्यू लेवल अच्छा है और आप बहुत समझदार हैं तो आप तो खुद से ही बता लेंगे, पता कर लेंगे, खुद को खुद अपना फीडबैक खुद को ही दे देंगे कि मैं अच्छा कर रहा हूँ या बुरा कर रहा हूँ। लेकिन सामान्य तौर पे यदि कोई विशेषज्ञ आपको उस कॉपी को देखता है विषय का, जैसे पॉलिटी का आपने लिखा है, मेंस का है, तो तो फिर एक अच्छा रिव्यू आ पाता है, वास्तविक आकलन हो पाता है कि आप चीजों को कितना समझ पाए हैं। प्रीलिम्स में भी सेम चीज है, आप पढ़ते जा रहे हैं। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं कि प्रेसिडेंट पॉलिटी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रीलिम्स के हिसाब से, और कौन सा ऐसा बच्चा है जो प्रेसिडेंट के बारे में किसी न किसी किताब, नोट्स और या फिर अन्य माध्यमों से पढ़ के नहीं जाता है? जाता है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन गलत करके आता है। इसका कारण क्या होता है? पढ़ तो लिया है, लेकिन UPSC थोड़ा सा स्टेटमेंट इधर से उधर करती है, विश्लेषण परख दे, दे देती है, तो आपने पढ़ा है लेकिन जानकारी को, हो सकता है आप उस क्वेश्चन को दस मिनट पढ़ें तो आप बना ले, लेकिन टाइम इतना कम होता है कि दबाव में आपका माइंड वहां तक आपको लेकर नहीं जा पाता है, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस नहीं है। तो इन सब चीजों से बचने के लिए एलिमिनेशन, जैसे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि जरूरी नहीं है कि UPSC ने अगर पांच छह स्टेटमेंट दे दिया तो आपको सारे के सारे वो ऑप्शंस पता हो तो ही आप आंसर दे पाएंगे। कुछ क्वेश्चंस का नेचर ऐसा होता है कि एक दो या एक ऑप्शन ही एलिमिनेट करने के बाद आंसर मिल जाता है। तो इस प्रोसेस को सीखने के लिए आप एग्जामिनेशन हॉल में जाकर के ये प्रक्रिया करेंगे तो जाहिर सी बात है गलती होने की संभावना बहुत ज्यादा होगी। तो इन सब चीज का रियाज करना कि मैं पहले ही जान लेता हूं कि मैं कितनी गलतियां करूंगा, एलिमिनेशन और सिलेक्शन में मेरा माइंड कितना अच्छा मेरा साथ दे पाता है, उस दबाव में मेरे माइंड का रिएक्शन क्या होता है, ये सब कुछ आप पहले से समझ लें। ये सारा महत्व होता है टेस्ट सीरीज का। इसलिए आप चाहे किसी भी संस्थान का ज्वाइन करें, लेकिन अगर 2023 के प्रीलिम्स में आप, आप अपीयर होने के लिए जा रहे हैं तो आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहिए प्रैक्टिस के लिए, जो भी आपने चीजें पढ़ा है उनको समराइज करने के लिए, खुद का रिव्यू करने के लिए। ठीक है, अब दूसरे हिस्से पर आते हैं और बात करते हैं। तो था टेस्ट सीरीज का महत्व कि निर्माण IAS का सामान्य सब एक प्रश्न हर बच्चे के मन में आएगा कि हम आप ही का संस्थान ज्वाइन क्यों करें। नहीं, ऐसी कोई बाध्यता नहीं है, आप चाहे जहां जाए, जिस संस्थान का आपको अच्छा लगता है ज्वाइन कर सकते हैं। बस उस संस्थान का जो पीछे का रिकॉर्ड है, जैसे हम लोग के संस्थान का जो पीछे का रिकॉर्ड है, एक बार मैं उसको Share करना चाहूंगा और उसके आधार पर मैं बात करूंगा, संस्थान का पक्ष रखूंगा, nirman IAS का पक्ष रखूंगा कि क्यों ज्वाइन करना चाहिए आप लोगों को। ठीक है, पहला तो ये है। अच्छा, बात करने का सबसे सही तरीका ये होता है अनुभव के आधार पर बात करें, हाइपोथेटिकल बातें ना करें। तो अपने अनुभव के आधार पर ही बात करते हैं कि पिछली बार NPTS का हम लोग का जो प्रोग्राम हुआ था 2022 के प्रीलिम्स के लिए, उसमें हम लोग का क्या परफॉर्मेंस था, कितने क्वेश्चंस हम मैच करवा पाए थे, कितने टॉपिक्स एग्जैक्टली हम कहें कि कोई आ, किसी टेस्ट सीरीज से क्वेश्चंस हूबहू आ गए कि जो क्वेश्चन था एकदम एग्जैक्टली वही आ गया, तो बाई फ्लूक बाई लक ही हो सकता है, लेकिन उस टॉपिक से रिलेटेड उस क्वेश्चन का नेचर ऐसा है कि जैसे पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति, वो कहीं आपने पहले से कर रखी है किसी टेस्ट सीरीज के माध्यम से, उस पर डिस्कशन आप लोग का हो चुका है, क्लैरिटी आ चुकी है, तो अगर आप पार्डनिंग पावर ऑफ प्रेसिडेंट पर पूछता है, UPSC पूछती है, तो गलती होने की संभावना कम हो जाती है। तो लास्ट बार जो हम लोग का NPTS प्रोग्राम चला था, लगभग 60 से 62 क्वेश्चन, सिर्फ प्रश्नों की मैं बात करूंगा, लंबा चौड़ा प्रोग्राम था, लगभग 35 टेस्ट का, 32 टेस्ट के, उसमें से 60 से 62 क्वेश्चंस ऐसे थे जो हमारे क्वेश्चन के सेगमेंट से मैच करते हैं, एग्जैक्टली नहीं मैच, मैच करते हैं, लेकिन टॉपिक और उसमें जो ऑप्शंस हैं, ये बात आप देख करके समझ जाएंगे आसानी से। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से अगर वो क्वेश्चन आपने सॉल्व किया होता तो मिलता जुलता क्वेश्चन है, आसानी से आप उस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर पाते हैं। अगर हम अपने आंसर को भी शामिल कर लें, क्योंकि nirman IAS की जो परंपरा है, 2 लाइन या 4 लाइन का वो एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जाता है और मोनोटोनस किसी किताब से उठा करके दे दिया गया कि हाँ राष्ट्रपति पे क्वेश्चन है तो ये लोग राष्ट्रपति का लक्ष्मीकांत से उठा कर दे दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। एक रिसर्च होता है कि किस तरीके से बुलेट फॉर्म में फ्लो चार्ट से बना करके आप लोगों को आंसर दिया जाए कि आपको पढ़ने में अच्छा भी लगे, भाषा उसकी सरल हो, चीजें आसानी से समझ में आ जाए, और दूसरा उसमें इंफॉर्मेशन के साथ इस तरीके का एनालिसिस हो कि अगर आप उन चीजों को पढ़ें तो टॉपिक पर आपकी पूरी क्लैरिटी आ जाए, सब कुछ चीजें आप उस आंसर के माध्यम से समझ पाए। तो कई बच्चे लापरवाही करते हैं कि आंसर ले गए घर पे रख दिया, उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो रिक्वेस्ट करते हैं हम लोग बच्चों से कि क्वेश्चन तो आप बनाइए ही, क्लास में आइए ही, कीजिए, साथ में आंसर को भी ले जा करके, जैसे डिस्कशन होने के बाद भी आंसर को ले जा करके आपको पढ़ना चाहिए, उससे बहुत फायदा होता है। अगर उस आंसर को शामिल कर लें तो लगभग 80-82 के आसपास ये आंकड़ा पहुंच जाता है। तो इसका कारण क्या है, जैसे कि एक एग्जांपल मैं छोटा सा आपको दिखाऊंगा, कुछ क्वेश्चंस मैं लेकर के आया हूं सिर्फ ये दिखाने के लिए कि टीम का मेहनत है ये, हम लोगों के उत्साह का, हम लोग का इनाम क्या होता है। अगर हमारे क्वेश्चंस आते हैं, उन क्वेश्चंस के आधार पे आप सही करके आते हैं, आप क्वालिफाई करते हैं, तो इनाम संस्थान का वही होता है। तो वो खुशी एक मिलती है कि हाँ ठीक है, हमने जो मेहनत किया वो बच्चों के काम आया। तो जैसे देखते हैं एक क्वेश्चन, यहाँ पर हर क्वेश्चन के आगे टेस्ट सीरीज का नंबर है, जो बच्चे Telegram चैनल से जुड़े हुए हैं हमारे या Website को फॉलो करते हैं, पिछली बार का टेस्ट सीरीज का पूरा का पूरा वहां पर स्लॉट पड़ा हुआ है, आप उठा करके देख सकते हैं कि कोई फैब्रिकेटेड नहीं है। ये सारे के सारे क्वेश्चन, जैसे कि ये क्वेश्चन है प्रोबायोटिक्स पे, और प्रोबायोटिक्स पे हम लोग का एनपीटीएस 31 में क्वेश्चन क्वेश्चन दिया हुआ है। और क्वेश्चन का नेचर देखेंगे डिटेल में मैं डिस्कस करूंगा तो वो अलग से क्लास ही हो जाएगा, लगभग 50-60 क्वेश्चन है। सिर्फ एक दिखाने के लिए कंपैरिजन कि अगर एनपीटीएस का आपने ये क्वेश्चन सॉल्व किया होता तो UPSC के इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में प्रो-, प्रोबायोटिक्स से रिलेटेड आपको कोई समस्या नहीं आती। दूसरा है जैसे नॉन फंजिबल टोकन्स पे, सामान्य तौर पे हिंदी माध्यम के बच्चे इकोनॉमी में ऐसे टर्म से घबरा जाते हैं और आत्मविश्वास एग्जामिनेशन हॉल में आधा वहीं कम हो जाता है कि यार सम-, समझा ही नहीं है कैसे बनाएंगे। इन्हीं सब चीजों को दूर करने के लिए कि सामने से ये चीजें आपके कई बार गुजरेंगी, आप चीजों को समझ जाएंगे, डिस्कशन हो जाएगा, आंसर पढ़ेंगे, क्वेश्चन बनाने के दौरान आप खुद, खुद का, खुद का रिव्यू कर पाएंगे कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ, और सारी चीजें आपके लिए फ्रेंडली हो जाएंगी। टेस्ट सीरीज का बेसिकली महत्व यही होता है। नॉन फंजिबल टोकन्स पर UPSC ने जो क्वेश्चन पूछा था एनपीटीएस 20 मतलब टेस्ट नंबर 20 में हम लोगों ने नॉन फंजिबल टोकन्स पे क्वेश्चन पूछा था। सेम चीज है, डिस्कस हम लोग लंबा चौड़ा नहीं कर पाएंगे, पूरा का पूरा ये स्लाइड में पीडीएफ में डाल, डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा तसल्ली से। फिलहाल के लिए अगर आपने एनपीटीएस अटेंड किया होता, ये क्वेश्चन बनाया होता, डिस्कशन में बैठे होते, वन टू वन डिस्कस किया होता, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं आती। इसी प्रकार से सेनकाकू आइलैंड पे, हालांकि क्वेश्चन बहुत आसान था, UPSC द्वारा पूछा हुआ, लेकिन फिर भी अगर यही बात करनी है कि कितने क्वेश्चन हम मैच कर पाए थे, तो हम लोगों का क्वेश्चन का जो लेवल था वो प्रीलिम्स का जो टेस्ट नंबर थ्री था उसमें क्वेश्चन था सेनकाकू आइलैंड पे ईस्ट चाइना सी को लेकर के एनालिटिकल था, लेकिन हम लोग के क्वेश्चन का ही जो नेचर था उसी में था कि मेंशन किया हुआ कि कहां पर है, तो चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। ठीक है, जैसे संगम लिटरेचर पे है, संगम लिटरेचर पर ये जो क्वेश्चन है, अगर इन कीवर्ड्स को, इन सब चीजों को अगर आप फॉलो करें और देखेंगे कि इस प्रश्न को सॉल्व करने में आपकी कितनी सहायता हुई होती एग्जामिनेशन हॉल में बैठ करके। ये तो सिर्फ प्रश्न है, प्रश्न देना वो मकसद नहीं है। हमने सौ क्वेश्चन का आपको एक पेपर दिया, आपने सॉल्व कर दिया, कितने आए कितने गए कितने सही, आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो टेस्ट सीरीज का आपके लिए कोई महत्व नहीं है। टेस्ट सीरीज का महत्व ये होता है कि सौ क्वेश्चन है, मतलब इस हफ्ते सौ टॉपिक हमारा कवर होने वाला है, पैंतीस टेस्ट है, इसका मतलब है पैंतीस सौ टॉपिक आपके कवर होने वाले हैं। और सामान्य तौर पे इतने लंबे चौड़े टेस्ट प्रोग्राम से बाहर फिर कुछ भी जा ही नहीं पाता ना क्वेश्चन में, क्वेश्चन से और आंसर अगर मैं मिला ले तो। और फिर जो डिस्कशन होता है, एक एक क्वेश्चन पे डिस्कशन कभी कभी हम लोग का दो दो घंटे का हो जाता है, तो फिर चीजें बहुत आसान हो जाती है। जैसे कि क्वेश्चन का नेचर पढ़ेंगे तो सिंपल सा है कि एक्सचेंज रेट पे बात की जा रही है, नीर क्या होता है, रीर क्या होता है, नॉमिनल एक्सचेंज रेट क्या होता है, इफेक्टिव एक्सचेंज रेट क्या है, रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट क्या है। इस पर प्रश्न है, इस प्रश्न का नेचर देखिएगा, इस प्रश्न का नेचर देखिएगा, हम लोग के प्रश्न का जो एनपीटीएस थ्री मतलब प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को जो हुआ था, वो किस तरीके से वो चीजें मैच करती हैं। सूची बहुत लंबी है, लगभग सभी प्रश्नों को मैं लेकर के आ गया, लेकिन उतने पर बात नहीं कर पाएंगे। जी ट्वेंटी कॉमन फ्रेमवर्क पे हम लोग के क्वेश्चन का नेचर देखिएगा और फिर आपको चीजें समझ में आएंगी कि हम यह नहीं नहीं कर रहे हैं कि UPSC ने यहीं से क्वेश्चन बनाया है निर्माण के ही टेस्ट सीरीज से। कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर आपने हिस्सा लिया होता, आप सदस्य होते टेस्ट सीरीज के, तो चीजें आपके लिए बहुत आसान हो गई होती। ठीक है, जैसे ई कॉमर्स कंपनी पे है, ये भी ऐसी चीजें जो है सामान्य तौर पे हिंदी माध्यम के बच्चे वहां पर वो कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं। हर चीज को आपके कंफर्ट जोन में लाने के लिए ही टेस्ट सीरीज का महत्व होता है और nirman IAS उसी के लिए डेडिकेटेड है। इस क्वेश्चन का भी नेचर देखेंगे और एनपीटीएस थर्टीन में मतलब टेस्ट नंबर थर्टीन में हमने जो प्रश्न पूछा था उस क्वेश्चन का नेचर देखिए, हूबहू सेम है, स्टेटमेंट सेम नहीं है, लेकिन आप पढ़ेंगे इसमें आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स मिल जाएंगे, ये जो जो हाईलाइटेड हैं कि अगर आपने आंसर को पढ़ा होता, डिस्कशन में आप बैठे होते, बैठ करके अपना कंफ्यूजन दूर किया होता, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं आती। ऐसे ये लिस्ट बहुत लंबा है, मैं तेजी से आगे बढ़ता हूं क्योंकि फिर प्रोग्राम का डिटेल्स भी आप लोगों को देना है कि क्या है।
जैसे कि ये रुक जाते हैं फिर एक सेकंड और देख लेते हैं कि UPSC का जो क्वेश्चन था मंत्रिपरिषद के साइज पे और मंत्रियों के प्रकार पे, हम लोग का जो क्वेश्चन है एनपीएस NPTS 15 का देखेंगे लगभग सेम टू सेम है। प्रश्नों की सिर्फ भाषा अलग है, कंटेंट सेम है। आपने सॉल्व किया होता, अच्छा बहुत आसान प्रश्न है, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में ये लोग आसान एकदम आराम से धूमधाम से बोल जाते हैं कि सरकार मंत्रिपरिषद का आकार टोटल सदस्य संख्या का सदन का कितना परसेंट रख सकती है, पांच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट जाकर के लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, इन्हीं सब चीजों को दूर करने में टेस्ट सीरीज आपकी सहायता करता है। आगे बढ़ते हैं तेजी से और हम लोग एक बार प्रोग्राम के डिटेल्स को देख लेते हैं कि प्रोग्राम हम लोग का ये है कि पहली बात, जो भी होता है, जो भी प्रोग्राम डिसाइड किया जाता है वो बहुत ही एक लंबे चौड़े डिस्कशन के बाद से, एक रिसर्च के बाद से, कायदे से कहें तो आठ दस लोग मिल करके, ऐसे लोग जिन्होंने इस चीज में एक्सपर्टीज हासिल कर, कर रखी है, कुछ ने अपनी सफलताओं से सीखा है, कुछ ने अपनी असफलताओं से सीखा है और कई सालों से इसी चीज से जुड़े हुए हैं। वो सब अलग अलग बैठ करके अपने हिसाब से एक डिजाइन करते हैं कुछ, फिर उन सारे डिजाइनों को एक जगह रख करके आपस में एक बहुत ही लोकतांत्रिक तरीके से पार्लियामेंट की तरह बैठकर डिस्कस होने के बाद से कोई भी प्रोग्राम हम लोग का तैयार होता है। और यही प्रक्रिया हम लोग अपनाते हैं क्वेश्चन बनाने में भी, चाहे मेंस का हो प्रीलिम्स का हो। केडी सर के फाइनल रिव्यू के बिना कुछ भी नहीं जाता, ना तो मेंस का क्वेश्चन जाता है ना प्रीलिम्स का क्वेश्चन जा, जाता है। हमारी जिम्मेवारी उनके प्रति है, उनकी जिम्मेवारी स्टूडेंट्स के प्रति है, पूरे संस्थान, पूरा का पूरा संस्थान वो जो जिम्मेवार है, जवाबदेह है, वो आप लोग के प्रति है। तो इस जवाबदेही को हमें सर झुकाकर आपके सामने ना आना पड़े, बातें करते समय आपसे हमारी जुबान लड़खड़ाए ना, हमारी नजरें ना झुक जाए, इसके लिए जितना एफर्ट हो सकता है हम लगाते हैं कि हाँ, हमारे तरफ से खुद को हम एकदम संतुष्ट पाते हैं कि इस क्वेश्चन को बनाने में, इस पेपर को डिजाइन करने में जितनी क्षमता हमारी थी, जितनी समझ थी, वो सब हमने लगाया है। तो इस वजह से अच्छे अच्छे क्वेश्चन निकल करके आ पाते हैं और क्वेश्चन हम काफी हद तक UPSC में सॉल्व करना आप लोगों के लिए वो आसान हम लोग करने में सफल हो पाते हैं। इस बार जो मेंस का पेपर हुआ था वो भी Telegram चैनल पर डला हुआ है सारा का सारा, निर्माण के Website पे है। जो बच्चे जुड़े होंगे उनको तो पता ही है प्रोग्राम से जो जुड़े थे कि कितने सारे क्वेश्चन किस तरीके से आए हैं और टेस्ट सीरीज का इवेल्युएशन बाकी चीजों का कैसा हुआ था। ठीक है, तो देखिए ये प्रोग्राम भी बहुत सोच समझ कर डिजाइन किया गया है। देखने में लगता है बहुत सामान्य सी चीज है कि नंबर ऑफ टेस्ट बता रहे हैं, इसमें क्या साइंटिफिक है, लेकिन है। जैसे देखिए पंद्रह इसमें जीएस के एडवांस लेवल के पेपर हैं, पंद्रह, इसका मतलब है पंद्रह सौ टॉपिक। कभी हम लोग क्वेश्चन रिपीट नहीं करते हैं। सामान्य तौर पे एक क्वेश्चन में ही हम लोग कोशिश करते हैं, जैसे जी ट्वेंटी है, एक ही पेपर में हम लोग ये कोशिश करते हैं कि उससे संबंधित जितने एंगल है उस पर बातें कर ली जाए, ताकि फिर से जी ट्वेंटी हम क्वेश्चन या टॉपिक रिपीट ना करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा टॉपिक का आप रिवीजन कर पाए। और जो टेस्ट सीरीज का वास्तविक फायदा है, जिसका एक मकसद होता है कि हाँ चीजों को रिवाइज करें, वो चीजें हमारे नजरों से गुजरे, उस पर डिटेल में देख लें। Current Affairs की तो खासियत ही होती है कि अचानक से गए और क्वेश्चन इस तरीके के मिल गए जो आपने देखा ही नहीं है, तो नहीं बन पाते हैं। लेकिन ऐसा होता है कि उस पर डिस्कशन हो चुका है, बातचीत हो चुकी है, आप कुछ पढ़ चुके हैं, सवाल बना चुके हैं, तो फिर इतना ही हेल्प काफी होता है, वो रिकॉल कर लेंगे और देखते ही आपका आधा तनाव कम हो जाता है कि हाँ क्वेश्चन फ्रेंडली है, मैंने सॉल्व किया हुआ है। ठीक है, तो पंद्रह जीएस के एडवांस लेवल के टेस्ट पेपर रखे गए हैं। पिछली बार हम लोगों ने बेसिक रखा था उन बच्चों के लिए जो फ्रेशर्स थे, उनके लिए अलग से एक प्रोग्राम है जो ऑलरेडी चल रहा है कि हाँ ठीक है, बेसिक चीजें उसमें शामिल होंगी। लेकिन ये जो प्रोग्राम है स्पेशली उस तरीके से कि दो हज़ार तेईस में जो बच्चा अपियर हो रहा है, अब उसके लिए कोई रणनीति नहीं है, बस रणनीति ये है कि एग्जाम पास करना है। जितनी तैयारी हम खुद को तैयार कर लें, जितना हम अभ्यास कर लें, उतना अधिक से अधिक हम अभ्यास करके पेपर देने जाएंगे। जितना पढ़ना है लगभग आप लोगों ने सिलेबस कवर कर लिया होगा। अब आजमाने का समय है अपने ही नॉलेज का कि कितना आप चीजों को समझ पाए हैं। तो पंद्रह एडवांस लेवल के टेस्ट के माध्यम से आप अपने को रिव्यू करेंगे, अपने सिलेबस का रिवीजन करेंगे। इसके अलावा फिर चीजें बहुत आगे ना बढ़ जाए तो फिर टॉपिक से संबंधित, जैसे राष्ट्रपति पर हमने क्वेश्चन पूछ लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब राष्ट्रपति दोबारा नहीं पूछेंगे, टॉपिक आपके दिमाग से निकल ना जाए, इसके लिए फिर से चार आपका रिवीजन पेपर करवाया जाएगा। रिवीजन पेपर का मतलब है कि फिर से उन्हीं विषयों से चार सौ टॉपिक्स आपको मिलेंगे। उसके बाद से जो फाइनल होता है कि जो इस मॉडल में आप लोगों को मिलना है, UPSC जिस फॉर्मेट पे आप लोगों को पेपर दे रही है, हूबहू वही पेपर उसी माहौल में, उतने ही टाइम में, उतने ही डिसिप्लिन के साथ में इनविजिलेटर के बीच में बैठ करके एकदम माहौल इस तरीके से बनाया जाता है कि आपको ये पूरी फीलिंग है कि आप UPSC के एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हो, वही दबाव आपके ऊपर हो। उसके लिए इस प्रोग्राम में दस कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट पेपर शामिल किया गया है। अर्थात कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट का मतलब क्या है कि फुल लेंथ टेस्ट भी इसको बोलते हैं कि हाँ, इसमें जीएस का सारे पेपर जहां जहां से UPSC जितने सेगमेंट प्रीलिम्स आपके दिए गए हैं, जो सिलेबस का हिस्सा, वो सारे पेपर इस इन पेपर्स में होंगे। और ऐसे दस टेस्ट, दस टेस्ट काफी होता है खुद को जांच लेने के लिए कि हाँ मैं तैयार हूं, कितना मैं स्कोर कर पा रहा हूं, रिव्यू हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। खास करके जब सेक्शनल टेस्ट आप दे चुके हो, सब्जेक्ट वाइज रिवीजन भी कर चुके हो, तो अब सीधा आइए अब कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट दे करके दस टेस्ट के माध्यम से अपने को रिव्यू कीजिए। इसके अलावा जो एक प्रमुख समस्या होती है सीसेट की, इसके लिए छह छह सीसेट के पेपर डाले गए हैं। ये कोई फॉर्मेलिटी नहीं है कि हाँ ठीक है पेपर वन का करवा रहे हैं तो पेपर टू का तो करवाना ही पड़ेगा। इस इस बात का विश्वास दिला सकता हूं मैं आप लोगों को, ये छह टेस्ट ही काफी हैं आप लोगों के लिए सीसेट क्वालिफाई करने के लिए, क्योंकि सिर्फ इन छह टेस्ट पेपर्स में हम वो सारी चीजें शामिल कर लेंगे जहां जहां से UPSC सामान्य तौर पर प्रश्न पूछती है। एकदम एक गहन विश्लेषण के और रिसर्च के पश्चात, विशेष करके 2018 से 2022 तक के पेपर का ये छह सीसेट के पेपर डिजाइन किए जाएंगे और एक एक प्रश्न पर इतने डिटेल में, इतने गहराई से एक्सपर्ट्स आपसे बात करेंगे कि वो टॉपिक मान के चलिए छह टेस्ट के माध्यम से आप पूरा का पूरा सीसेट का एक साइंटिफिक तरीके से क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना होता है, कहां आप गलतियां कर रहे हैं, वो सारी की सारी चीजें एलिमिनेट कर दी जाएंगी। तो जिन बच्चों का सीसेट कमजोर है वो डरे ना, टेस्ट प्रोग्राम में आए। एश्योर कर सकता हूं मैं आप लोगों को कि इस वजह से ये छह टेस्ट आपको काफी है इस डर को मन से निकालने के लिए कि मैं सीसेट में ही क्वालिफाई नहीं कर पाता हूं या नहीं कर पाऊंगा, मेरी यही तैयारी नहीं है। मानसिक तनाव आप लोगों का समाप्त हो जाएगा और वो वास्तविक होगा। ठीक है, तो हम लोग का ये जी एडवांस लेवल टेस्ट पंद्रह, जीएस के दस टेस्ट पेपर और सीसेट के छह टेस्ट पेपर मिला करके हम लोग का टोटल नंबर ऑफ टेस्ट होता है थर्टी फाइव, पैंतीस टेस्ट का एक प्रोग्राम है। सोर्स सबसे महत्वपूर्ण चीज है, विशेष करके हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए, कि UPSC प्रीलिम्स के, के क्वेश्चंस बनाने के लिए अब जिस तरीके के सोर्स को फॉलो कर रही है, सामान्य तौर पर हिंदी माध्यम के बच्चे उन सोर्स को नहीं पढ़ते हैं, वो ट्रेडिशनल चीजें ही पढ़ करके जाते हैं और क्वेश्चन वहां से फिर सॉल्व नहीं हो पाते। कंटेंट का लेवल बदल जाता है, नेचर बदल जा, जाता है भाषा का, स्टेटमेंट ऐसे आ जाते हैं कि टॉपिक पढ़ा हुआ है लेकिन सॉल्व नहीं हो पा रहा। तो इसके लिए स्टैंडर्ड बुक्स तो होंगे ही, एनसीईआरटी तो होगी ही, NIOS, PIB, PRS, ORF, the Hindu, Yojana, Kurukshetra, ये सारी की सारी चीजें सामान्य तौर पे आपके पास टाइम नहीं होता, इन सारी चीजों को आप ला करके पढ़ें। ये यही होता है टेस्ट सीरीज का महत्व या किसी अच्छे संस्थान का, कि वो सारी चीजों का समराइज करके आपके सामने प्रस्तुत करें, सिर्फ लिख करके नहीं, फॉर्मेलिटी के तौर पे नहीं। कोशिश करें कि उन चीजों से आप जुड़ जाएं। कितना उसमें से पढ़ना है, हर मैगजीन में से कोई भी जो सोर्स है आप कितना फॉलो करेंगे, उसके लिए एक टीम बैठाई गई है कि आप रिसर्च करो उसी तरीके से, डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक तरीके से, और कुछ ऐसी चीजें लेकर के आओ जो वास्तव में UPSC 2023 में जो बच्चे अपेयर होने वाले हैं उनको फायदा हो पाए। तो सारा का सारा आप लोगों का जो बर्डन है कि किस सोर्स से पढ़ें, कितना पढ़ें, वो बर्डन कम कर दिया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा एनुअल रिपोर्ट्स है, इतने मोटी मोटी रिपोर्ट्स आती हैं, आप बाजार में मिलते हैं, आप लोग देखते होंगे, नेट पर अवेलेबल है, आप लोग डाउनलोड कर, करके देख सकते हैं। उतना नहीं पढ़ पाएंगे आप, उनमें से क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं आप शायद शायद अकेले गेस करें तो ना कर पाएंगे, लेकिन जब एक टीम बैठ करके, एक्सपर्ट्स की टीम बैठ करके 10-12 लोगों की, जिनका काम सिर्फ यही हो कि आप इन रिपोर्ट्स पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट या जो चीजें हैं इस बार 2023 के प्रीलिम्स के हिसाब से उनको निकालिए, तो चीजें फिर पकड़ में आती हैं, समझ में आती है कि हाँ 10 लोग मिलकर के इस चीज को जब करते हैं तो कुछ ऐसी चीजें निकल करके आती हैं जो वाकई में काम की होती है। ठीक है, वो सारा का सारा आप लोगों का हेडेक कम कर दिया जाएगा। ठीक, रिपोर्ट सिर्फ नेशनल लेवल पे नहीं है, इंटरनेशनल लेवल पे report and indices UPSC prelims का एक खास हिस्सा होता है। और सामान्य तौर पे बच्चे वो सिर्फ रटने की कोशिश करते हैं कि कौन संस्था किसको जारी करती है, कुछ मूलभूत बातें उसको रटने की कोशिश करते हैं और फिर एग्जामिनेशन हॉल में जाकर के कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस संस्था ने जारी किया था, उस संस्था में क्या था, गोलमोल होने लगता है। तो इन सारी चीजों को दूर करने के लिए आपका काम सिर्फ इतना है कि सोर्स आपके सामने है, उस सोर्स में से कितनी चीजें आपको पढ़नी है वो सारी की सारी चीजें आपको निकाल करके दे दी जा रही हैं। आपको हमारे साथ मेहनत करना है और निर्माण IAS का जो मोटो है, give the best and take the best, उसको प्राप्त करना है। आप जितना मेहनत करेंगे उससे कहीं ज्यादा हम और हमारी टीम मेहनत करेगी। ठीक है, तो ईमानदारी के साथ तैयारी, ताकि एग्जाम देने के बाद से आप यह ना कहें खुद से, नहीं भी होता है तो भी, आप क्वालिफाई नहीं भी करते हैं तो भी यह ना कह पाए कि मैंने ईमानदारी से कोशिश नहीं की थी। कम से कम खुद को तसल्ली बख्श जवाब आप दे पाए कि हाँ ठीक है, मैं जितना कर सकता था उतनी कोशिश मैंने की थी। सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए चीजें बहुत जरूरी है। प्रयास ईमानदार हो, आपको पता होना चाहिए। आप जिनके साथ तैयारी कर रहे हैं उनका प्रयास भी आपको पास करवाने के लिए ईमानदार है, फॉर्मेलिटी नहीं है। ये चीजें भी, इस चीज को लेकर के भी आप तसल्ली बख्श होना जरूरी है कि हाँ हमारे बिहाफ में ये टीम मेहनत कर रही है और अच्छी चीजें हमारे सामने लेकर के आ रही हैं। ठीक, इसके अलावा Current Affairs का लगभग 30 टेस्ट में, हर टेस्ट में कम से कम Current Affairs का वेटेज वो 30 टू 35% का होगा। मतलब लगभग 900 से 1000 टॉपिक Current Affairs के आप लोग को रिवाइज करवाए जाएंगे और रटवाया नहीं जाएगा। इस तरीके से चीजों को कवर करवाया जाएगा कि चीजों से आप जुड़ जाए और वो अधिक से अधिक समय तक आपके दिमाग में बनी रहे। और इतने टॉपिक काफी होते हैं Current Affairs का, लगभग सभी क्वेश्चन, सभी टॉपिक्स NPTS में वो मैच हुआ था हम लोग का। क्यूआईपी का जो छोटा सा क्लास चला था 20-21 दिन का, लगभग सारे के सारे क्वेश्चंस, सारे के सारे टॉपिक्स उसमें डिस्कस हो गए थे। तो इसके बाहर कुछ नहीं जाएगा। Current Affairs 900 1000 टॉपिक बहुत होता है, इससे ज्यादा नहीं पढ़ पाएंगे आप, और अगर पढ़ा भी तो दिमाग में नहीं रहेगा। चुनौती तो यही है कि यही 1000 टॉपिक्स को कैसे दिमाग में रखेंगे। तो उसके लिए बड़ा ही इनोवेटिव तरीके हम लोग अपनाते हैं कि जैसे बच्चों, एक बच्चे को दूसरे बच्चे से डिस्कस करवा दिया कि हाँ ठीक है, जी ट्वेंटी में कुछ ऐसा हुआ, आप लोग आपस में थोड़ा बातचीत कीजिए, बोलने की आप लोग की प्रैक्टिस होती है, और साथ में अगर आप खुद अपना कॉन्सेप्ट किसी को समझा देते हैं तो ये मान के चलिए वो लंबे समय तक आपके दिमाग में रहेगा। तो इन सब तरीकों से, डिस्कशंस के माध्यम से, फिर आपसे सामने बैठ करके बात करने के माध्यम से ये हम कोशिश करते हैं कि चीजें लंबे समय तक आपके दिमाग में बैठी रहें। ठीक है, और इस पर बातचीत हो ही चुकी है कि कोई क्वेश्चन रैंडम नहीं होगा। एक छोटा सा मैं एग्जांपल लेकर के देता हूं कि हर क्वेश्चन रिसर्च बेस्ड होता है और किस तरीके से अगर आप कोई प्रोग्राम ज्वाइन नहीं करते तो आपको कैसे चीजें रिव्यू करनी होती है। कि हिस्ट्री का क्वेश्चन है, उसमें कहेंगे कि उसमें क्या रिसर्च है, हाँ ठीक है, वाकई में हिस्ट्री का दायरा बहुत बड़ा है और क्वेश्चन या टॉपिक मैच करवाना बहुत मुश्किल होता है। फिर भी एक लॉजिकल तरीका अगर हम बात करें कि 2022 में, 1922 में असहयोग आंदोलन समाप्त हुआ था, चौरी चौरा कांड हुआ था, तो अगर ये मान करके कि UPSC को प्रश्न पूछना है तो इसके आसपास के जो वर्ष है 2022 में अगर 100 साल पूरे हुए तो सामान्य तौर पर चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है। टीम का कोई भी मेंबर रैंडम क्वेश्चन बनाने के लिए स्वतंत्र नहीं है कि किताब खोल करके बैठा, जो अच्छा लगा उसका क्वेश्चन बना दिया, उसकी मर्जी नहीं। एक एक क्वेश्चन के पीछे उसको अपना लॉजिक देना पड़ता है कि मैंने यही प्रश्न क्यों चुना है, चाहे वो प्रीलिम्स का हो या मेंस का हो। एक एक क्वेश्चन पर टीम बैठ करके एक दूसरे से डिस्कस करती है कि आपके हिस्से का जो क्वेश्चन था किस आधार पे आपने क्वेश्चन उठाया है, कुछ लॉजिक है इस बात में कि 2023 में इसे क्वेश्चन आने की संभावना है। इस लॉजिक के साथ वो पेपर डिजाइन किया जाता है। 2017 से लेकर के 2022 तक के पेपर का विश्लेषण करने के बाद से कि हम कहां तक ब्रेक थ्रू कर पाते हैं UPSC के सिलेबस का, ये पूरा एक ईमानदार प्रयास होता है। ठीक है, और जो बेसिक चीजें हैं ये हमारे डिस्कशन में हो चुकी हैं कि अगर मैं बोला कि Current Affairs के इस टेस्ट के माध्यम से आप क्या कर पाएंगे लिखित फॉर्मेट में, जैसे कि कम से कम 650 टॉपिक आप इकोनॉमी के इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से कवर कर पाएंगे। 650 टॉपिक बहुत होते हैं, कई चीजें रिपीट होंगी, दिमाग में आपके इस तरीके से बैठ जाएंगी कि इकोनॉमी से आपको डर नहीं लगेगा। आप इकोनॉमी का क्वेश्चन पेपर में ढूंढेंगे कहाँ है, मैं ये बनाऊंगा क्योंकि इस सेगमेंट में मेरा अच्छा कमांड है। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ इकोनॉमी के साथ होगा, ये सारी की सारी चीजें 500 क्वेश्चन लगभग हिस्ट्री से होंगे, 500 क्वेश्चन या 500 टॉपिक पॉलिटी के होंगे, साइंस एंड टेक के 350 से 400 टॉपिक कवर किए जाएंगे, इन्वायरमेंट के भी 350 से 400 टॉपिक कवर किए जाएंगे, 300 क्वेश्चन लगभग ज्योग्राफी से और 100 क्वेश्चन सिर्फ एग्रीकल्चर साइंस और 100 क्वेश्चन स्कीम से, 50 मिसलेनियस जो अदर चीजें छोटी मोटी होती हैं वो आप चीजें कवर करेंगे, रिपोर्ट इंडिसेस वगैरह। तो एक एक सब्जेक्ट का, एक एक विषय का इतना वास्ट कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है कि इतना करने के बाद से, और डिस्कशन हम लोग का सीमित नहीं होता है, मोनोटोनस या फॉर्मल नहीं, फॉर्मेलिटी वो नहीं होती है कि हाँ ठीक है एक क्वेश्चन को टीचर दो मिनट से ज़्यादा या दस मिनट से ज़्यादा समय नहीं देगा। टॉपिक ऐसा है जो 2023 के हिसाब से इंपॉर्टेंट है और बच्चों को समझ में नहीं आ रहा कि हाँ सर ठीक है, क्लैरिटी की जरूरत है। आप सिर्फ क्वेश्चन डिस्कस मत करो, आप पूरा टॉपिक ही बता दो। तो पूरा टॉपिक एक नए तरीके से कि लंबे समय तक अब आप उस टॉपिक को ना पढ़ने की जरूरत पड़े, कम से कम प्रीलिम्स तक आप, आपकी चीजें दिमाग में बैठी रहे, आपका समय बचे ताकि ऊर्जा को आप और कहीं किसी और सब्जेक्ट में लगा पाए। ये हमारी कोशिश होती है, ठीक है। इसके अलावा इसमें एडमिशन का प्रोसीजर क्या होगा, तेरह नवंबर को निर्माण IAS एक open test all India basis पे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों हम लोग कंडक्ट करवाएंगे। उसमें जो टॉप रैंकर्स होंगे वन, टू और थ्री, उनके लिए तो ये पूरा का पूरा प्रोग्राम फ्री है, फ्री एडमिशन हो जाएगा रैंक वन, टू और थ्री का। इसके अलावा इस प्रोग्राम को चलाने का उद्देश्य हम लोग का यह नहीं है बेसिकली कि हम इससे कुछ रेवेन्यू जनरेट कर पाए। रेवेन्यू जनरेट करने के और बहुत अदर सोर्सेस हैं। इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ इतना है कि नॉमिनल कॉस्ट आपसे लिया जाए कि उतना ही जिससे प्रोग्राम चल पाए और अधिक से अधिक फायदा इस प्रोग्राम का आप लोगों को मिल पाए। इसलिए इस प्रोग्राम का फीस मात्र रखा गया सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज। जितना सामान्य तौर पे कोई भी बच्चा आ, वो पे कर सकता है। फिर भी nirman IAS का ये मोटो कभी नहीं रहा है कि पैसे की वजह से आपकी तैयारी पीछे छूट जाए, कुछ पैसों की, कुछ रुपयों की वजह से आप प्रोग्राम में शामिल ना हो पाए। जो केडी सर का मोटो है, जो nirman IAS का मोटो है कि हाँ हमें अपना बेस्ट देना है ताकि बच्चे अपना बेस्ट देने, बेस्ट देने के लिए मोटिवेट हों, और ये कॉम्प्लीमेंट्री है, अंतर संबंधित है। आप अपना बेस्ट देते हैं तो हमें देख करके खुशी होती है, हमारे ऊपर जिम्मेदारी जवाबदेही और बढ़ती है कि बच्चा अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहा है तो हम भी अपना बेस्ट दें। इस इंटर कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशन के साथ में आपकी तैयारी को मुकम्मल करवाने की, तैयारी को सहज बनाने की, एकदम फ्री माइंड से होकर के आप एग्जाम देने के लिए जाएं 2023 में कि हाँ सारा तनाव, जितनी गलती अपनी थी मैं पहचान चुका हूँ, टाइम मैनेजमेंट सीख गया हूँ, प्रेशर किस तरीके से एग्जामिनेशन हॉल में क्या होगा, दो मिनट में कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, कैसे एलिमिनेशन, क्या सिलेक्शन करना, वो सारी की सारी चीजें आप सीख करके जाएंगे। तो सभी से जो भी इस बार अपीयर होने जा रहे हैं 2023 के प्रीलिम्स में, अनुरोध है कि तेरह नवंबर को आए, आकर के टेस्ट में शामिल हो और सब कुछ खुद अपने आंखों से देखें कि पहला ही पेपर किस तरीके से डिजाइन किया गया है। उस एक एक क्वेश्चन के पीछे आप बैठ करके आप आकर के बात कर सकते हैं कि किस लॉजिक से जो आपने कहा था, आप हमें लॉजिक समझिए कि किस लॉजिक से आपने क्वेश्चन बनाया है। आंसर का फॉर्मेट देखिए, जो मेंटर्स हैं उनका Support देखिए, जो फैसिलिटीज अदर इन्वायरमेंट की जो मैं बात कर रहा हूं कि UPSC के टाइप के इन्वायरमेंट पर बैठ करके एग्जाम देंगे, ये सारी चीजें आप खुद से देखिए, पेपर लीजिए, उसको कंपेयर कीजिए जहां जहां से आप करना चाहते हैं, और फिर आपको लगता है कि नहीं ये पेपर लॉजिकल है, साइंटिफिक है, डिस्कशन इस तरीके से किया जा रहा है, वन टू वन इस तरीके से बैठ करके समझाया जा रहा है, पूरे वीक आप संस्थान में आप क्वेश्चन पेपर को लेकर के हम लोग के पास आ सकते हैं, एक एक क्वेश्चन पर हम डिस्कस कर सकते हैं। सब कुछ अगर आपको सही लगता है तो फिर आप लोग एडमिशन लें, ठीक है।